नमस्कार दर्शकों, यूट्यूब के मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। आज मेरा विषय आधारित है राहु केतु के राशि परिवर्तन पर। आप सभी जानते हैं ब्रह्मांड में राहु केतु एक ऐसे ग्रह हैं जो हर डेढ़ साल के बाद अपनी राशि बदलते हैं। अगस्त 2017 को राहु जो है कर्क राशि में गए थे व केतु जो है मकर राशि में गए थे। अब डेढ़ साल के बाद 7 मार्च 2019 को राहु तो जो है वो मिथुन राशि में चले जाएंगे और केतु जो है धनु राशि में चले जाएंगे। आज मैं आपको बताऊंगी कि राहु और केतु का ये जो राशि परिवर्तन हो रहा है उसका प्रभाव मकर लगन पे क्या पड़ेगा। आपके सम्मुख जो है मकर लगन की कुंडली है। मकर लगन की कुंडली यानी जिसके प्रथम भाव में जो पहला भाव है उसमें दस नंबर लिखा हो, दस नंबर यानी मकर राशि, यानी मकर राशि पहले भाव में, दूसरे भाव में कुंभ राशि, तीसरे भाव में मीन राशि, चौथे भाव में मेष राशि, पांचवें भाव में वृषभ राशि, छठे भाव में मिथुन राशि, सप्तम भाव में कर्क राशि, अष्टम भाव में सिंह राशि, नवम भाव में कन्या राशि, दशम भाव में तुला राशि, एकादश भाव में वृश्चिक राशि और द्वादश भाव में धनु राशि। अब हम देखेंगे कि मकर लगन की कुंडली में राहु केतु का प्रभाव क्या पड़ेगा जब 7 मार्च 2019 को राहु और केतु राशि बदलेंगे। अभी तक जो है, क्योंकि अभी मैं वीडियो 7 मार्च से पहले बना रही हूँ, तो इस समय जो स्थिति ये है कि इस समय केतु तो मकर राशि में यहाँ पे बैठे हैं और राहु जो है यहाँ पे बैठे हैं, पर 7 मार्च 2019 के बाद राहु तो कर्क से मिथुन में चले जाएंगे और जो केतु हैं वो मकर से धनु में चले जाएंगे। बात यह है कि राहु केतु जो है एक वक्री ग्रह है और वक्री ग्रह जो है जब राशि बदलता है तो आगे की राशि में नहीं जाता। जैसे अगर कोई दूसरा ग्रह होता तो वो कर्क राशि को छोड़ के सिंह में आता, लेकिन क्योंकि ये वक्री ग्रह हैं इसलिए ये अपनी राशि से उल्टे चलते हैं। इसलिए अभी ये कर्क में थे तो राहु कर्क से वापस मिथुन राशि में आ गए और जो कि मकर राशि में थे केतु वो अपने उल्टे चले गए धनु राशि में। तो इस प्रकार से राशि परिवर्तन करेंगे। अब किसी भी कुंडली में अगर हम पापी ग्रहों की बात करें, विशेषकर राहु व केतु की, तो राहु और केतु किस भाव में कौन सा फल देंगे और किस लगन में किस भाव में किस तरीके का फल आएगा, ये निर्भर करता है कि राहु केतु कुंडली में किस भाव में विराजमान है। राहु व केतु जनरली तीसरे, छठे व ग्यारहवें भाव में बढ़िया फल देते हैं। इसलिए अब हम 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 देखना चाहें कि मकर लगन की इस कुंडली में इस गोचर में जबकि राहु जो है छठे भाव में मिथुन राशि में होंगे और केतु जो है धनु राशि में द्वादश भाव में होंगे, तो उसका फल मकर लगन वालों को कैसा मिलेगा। तो जैसा मैंने बताया कि राहु केतु, राहु जो है या तो तीसरे भाव में अच्छा फल देता है या छठे भाव में या ग्यारहवें भाव में। तो आप सबसे बड़ी बात देखिए, विशेषता जो बात महत्वपूर्ण घटना की मकर लगन वालों के लिए राहु जो है छठे भाव में बैठ गए। अब मैं आपको बारी बारी से बताती हूँ, मैंने लिखा भी हुआ है कि राहु का क्या क्या फल होता है। राहु का शुभ फल देखिए कि छठे भाव का राहु बहुत शुभ फल देता है। कहते हैं छठे भाव में राहु होता है तो जातक शत्रुहंता बन जाता है, यानी छठे भाव में राहु होने पर जातक को अपने शत्रुओं से कभी डर नहीं लगता, क्योंकि छठे भाव से विचार करते हैं हम ऋण का, रोग का, शत्रु का, यानी शत्रु आपका आप कुछ नहीं बिगाड़ सकते। राहु इतना बढ़िया फल देगा, आप बिल्कुल पराक्रमशाली बन जाएंगे, आपको धन लाभ की स्थिति बनेगी, आपके शत्रुओं का नाश हो जाएगा। आप किसी कोर्ट केस में फंसे हुए थे उसमें सफलता मिलती दिख रही है। और एक मजे की बात यह है कि ऐसा हो सकता है कि ये जो डेढ़ साल का समय चलेगा, यानी राहु जो तीन मार्च से आपकी कुंडली में चलेंगे, तीन मार्च सात मार्च 2019 से जो चलेंगे, हो सकता है कि लाइफ में कुछ ऐसे लोग आए जिनको आप बड़ा मान के चलते थे कि ये आपके किसी काम के नहीं है, पर वो लोग ही आपके ऐसे काम आ जाएंगे कि वो आपकी लाइफ में आपका भाग्योदय कराने की स्थिति में बन जाएंगे। तो ये एक विशेषता है कि राहु की कि आप जिन लोगों को अपने से नीच समझते थे वो लोग ही आपकी मदद करते हैं। अब वो आप उनको किसी भी तरीके से मान सकते हैं, पर वो छोटे किस्म के लोग जो है ना, वो राहु की दशा में, राहु के गोचर में आपका साथ देते हैं। तो ये तो हो गए राहु के शुभ फल की छठे भाव में राहु आपको धन का भी लाभ देगा, शत्रु का भी नाश करेगा। और सबसे मेजर बात यह है कि राहु तो इस भाव में आ ही गया। अब इससे क्या हुआ कि आपका जो लगन था मकर लगन वालों का, वो राहु केतु के से हट गया। अपन ज्योतिष शास्त्र में कहते हैं कि अगर राहु केतु जिस भी लगन, जिन दो भावों से संबंध रखते हैं, उस भाव से संबंधित फल कम हो जाते हैं। एक तो राहु मकर लगन में लगन पर गोचर कर रहा था केतु, तो आपके मन को क्या भरमा रहा था, आप कोई ढंग का डिसीजन नहीं ले पा रहे थे, लेकिन अब आप उससे मुक्त हो गए क्योंकि केतु ने इसको छोड़ दिया, वो द्वादश में चला गया। इसी प्रकार राहु जो आपके सप्तम में चल रहा था, तो दाम्पत्य जीवन के लिए स्थिति बड़ी खराब थी, आपका कुछ बैठ नहीं रहा था, आप जीवन साथी से बिल्कुल दूरी सी बन रही थी, आपस में भ्रम हो रहे थे, विवाद की स्थिति बन रही थी, ऐसा लग रहा था कि दाम्पत्य जीवन नरक हो गया, लेकिन वो स्थिति भी बदल गई। यानी डायरेक्ट फायदा हुआ कि राहु केतु के अर्थ से आपका लगन हटते ही एक तो आप डिसीजन लेने की पावर आ गई आपको, एक आपका सप्तम भाव बहुत बढ़िया हो गया, दाम्पत्य जीवन आपका अच्छा हो जाएगा। और अब आप छठे भाव में राहु अपनी योग कारक स्थिति में आ गया, यानी छठे भाव में राहु आपको बढ़िया फल देगा, शत्रुहंता बना देगा, पराक्रमी बना देगा, शत्रुओं का नाश कर देगा। आप नौकरी की तलाश में थे, आपको नौकरी मिल सकती है। आप बिजनेस कर रहे थे, बिजनेस के लिए देखिए पहले कैसी बुरी स्थिति थी कि यहाँ पे राहु चल रहा था, तो हो सकता है आप पार्टनरशिप करते हो तो आपके पार्टनर से किसी बात के विवाद हो सकते थे, पर अब वो स्थिति आपकी बहुत बढ़िया स्थिति हो गई। पर एक बात ध्यान रखने की बात है कि ये तो राहु के बढ़िया फल है कि राहु आपको यहाँ बढ़िया फल क्या देगा, पर इस राहु के साथ साथ आपको हेल्थ की प्रॉब्लम होने की संभावना बन रही है, वो आपको क्लियर बता दूं। रीजन क्या है कि यहाँ छठे भाव में जब राहु चलेगा, एक तो आपको प्रॉब्लम हो सकती है कमर दर्द की, एक मैं उन जातकों से मेरी प्रार्थना है जिनके घर में कोई मिर्गी का रोगी है और उसके छठे भाव में राहु का गोचर अगर होता है तो आपको विशेष सावधानी की जरूरत है, क्योंकि ऐसी स्थिति में हो सकता है कि उसकी हालत बार बार बिगड़े। तो उसके लिए मैं एक छोटा सा घरेलू जो उपाय बता दूं कि अपने पास एक आता है जायफल का तेल, मार्केट में आपको मिल जाएगा जायफल का तेल। जायफल एक वो एक वो होता है, सामग्री होती है जिसकी हम जावित्री के नाम से जिसको हलवाई भी यूज़ करते हैं। जायफल को मिर्गी के रोग के लिए बड़ा लाभकारी माना जाता है। या तो आप एक लाल रंग का जो धागा है उसमें जायफल को पिरोकर गले में डाल दीजिए तो मिर्गी के रोगी को बड़ी सावधानी मिले, साथ मदद मिलेगी। या आप क्या कर सकते हैं कि जायफल के तेल तेल से उसकी मालिश करें शरीर की, तो उससे भी मिर्गी के रोग का प्रभाव कम होगा। तो मिर्गी के रोगियों के लिए विशेष सावधानी की स्थिति है। इसके अलावा ये राहु जो है आपको दांत के संबंध में भी प्रॉब्लम दे सकता है और साथ ही आंखों के लिए भी ये राहु की पोजीशन यहाँ पे मैं अच्छी नहीं मानती मकर लगन के लिए। अब हम बात करते हैं, यहाँ पे मैंने आपने देखा ऊपर लिखा हुआ है कि राहु का गोचर तो शुभ है और केतु का अशुभ है। केतु का गोचर अशुभ इसलिए है कि केतु चला गया बारहवें घर में। बारहवें घर से अपन विचार करते हैं खर्चों का, विदेश का, तो एक तो केतु बारहवें घर में चला गया तो ये आपके खर्चे बढ़ाएगा, बहुत अधिक आपके खर्चे हो सकते हैं, यानी आपको व्यर्थ की चिंता में डाल देगा। अब बिना बिना की टेंशन हो जाएगी, रात को आंख खुलेगी तो रात को नींद नहीं लगेगी, इस तरीके से टेंशन में डालेगा। आपकी भागादौड़ी ज़्यादा हो जाएगी, आप व्यर्थ में कभी इधर घूमेंगे इधर घूमेंगे, आपको ये नहीं, आपको कई बार ऐसा लगेगा मैं वहाँ गया ही क्यों था, यानी एक निरुद्देश आपकी दौड़ धूप कराएगा केतु की स्थिति है। और साथ ही आपके घर में खर्चे होंगे, वो बीमारी पे खर्चे ज़्यादा होंगे। तो ये केतु की पोजीशन मैं आपके लिए थोड़ा नेगेटिव मानती हूँ। मकर लगन वालों के लिए राहु की पोजीशन अच्छी है, पर केतु की पोजीशन में नेगेटिव मानती हूँ क्योंकि द्वादश भाव में है। पर इस केतु से कुछ पॉजिटिविटी भी निकल के आई, क्योंकि ये द्वादश भाव में चला गया। द्वादश भाव से अपन यात्रा का विचार करते हैं, विदेश यात्रा का। तो मकर लगन के जो जातक विदेश जाने की सोच रहे थे, उनका उनका क्योंकि लग्ने शनि तो ऑलरेडी बैठा ही हुआ था, अब वहां पर केतु भी पहुंच गया। तो ऐसी स्थिति में अगर आप विदेश जाना चाहते थे तो आपकी वो इच्छा, हार्दिक इच्छा पूरी होने वाली है आने वाले समय में। इसके साथ ही केतु जो है एक, क्योंकि गुरु की राशि में बैठ गया है, तो एक बात और है केतु में कि वो घर में अगर खर्चे तो कराएगा, पर खर्चे आपके धार्मिक कार्य जरूर होंगे। यानी आने वाले डेढ़ साल में आपके घर में कई तरह के मांगलिक व धार्मिक कार्य होंगे और उसमें केतु आपका खर्चा कराएगा। तो ये तो शुभ फल है, यानी केतु आपको विदेश यात्रा दे देगा, घर में धार्मिक कार्य होंगे। राहु आपको नौकरी दे सकता है, धन लाभ दे सकता है, शत्रु का नाश कर सकता है, आपका व्यापार अच्छा कर सकता है, कोर्ट केस में जीत दिला सकता है और अचानक आपका भाग्योदय भी कर सकता है। पर राहु के संबंध में ध्यान रखना है कि आपको अपनी हेल्थ का विशेष रूप से ध्यान रखना है, कमर दर्द, मिर्गी, दांत संबंधी रोग या नेत्र संबंधी रोग। और अगर हम केतु की बात करें तो केतु आपको खर्चों में डालेगा, खर्चों से आपको बचना पड़ेगा और घर में लोगों की हेल्थ का भी ध्यान रखना पड़ेगा। तो ये मैंने आपको बताया कि मकर लगन में राहु और केतु का क्या जो गोचर होएगा, ये जो गोचर 7 मार्च 2019 से आ रहा है, मकर लगन वालों को क्या क्या देने वाला है। वैसे मकर लगन वालों के लिए 11 अक्टूबर के बाद, क्योंकि 11 अक्टूबर के बाद उनका गुरु वृश्चिक राशि में आ गया था, अब ये दूसरी स्थिति बनी है कि जब राहु उनके लिए पॉजिटिव बना है।
इस प्रकार मैंने ये दर्शकों ये बताया कि मकर लगन वालों के लिए राहु केतु का गोचर कहाँ कैसा रहेगा। इसके साथ ही दर्शकों मैं अपना वीडियो समाप्त कर रही हूँ। आशा करती हूँ आपको मेरा वीडियो पसंद आएगा। इसके साथ ही मैं उन सभी से प्रार्थना करती हूँ जिन्होंने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा कि कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जब भी मैं अपने वीडियो अपलोड करूँ उसके नोटिफिकेशन मिल जाए और आप मेरा वीडियो देख सकें। इसके साथ ही नमस्कार दर्शकों, जय माता दी।